नमस्कार, आप देख रहे हैं दैनिक भास्कर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर आज की सुर्खियों पर। कड़ाके की ठंड और बारिश भी नहीं बन पा रही चुनाव प्रचार में बाधा। मुख्यमंत्री धामी खटीमा में कर रहे हैं डोर टू डोर प्रचार। डोईवाला में लगातार बढ़ रहा है कांग्रेस का कुनबा। भाजपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए अल्पसंख्यक मोर्चा के पूर्व जिला अध्यक्ष राजेंद्र सिंह। विधानसभा चुनाव को सफल बनाने की प्रशासन कर रहा है हर संभव कोशिश। जसपुर में 11 लोगों के खिलाफ की गई जिला बदर की कार्यवाही। खटीमा में हार्ट अटैक से हुआ दयालु गुरु के नाम से प्रसिद्ध समाज सेवी और आप नेता दया कृष्ण जोशी का निधन। सीएम धामी ने आवास पर पहुंचकर जताया शोक। नमाज की छुट्टी का आदेश बाहर, बीजेपी बोली हरीश रावत ले संन्यास। उत्तराखंड सरकार का फैसला, 7 फरवरी को खुलेंगे प्रदेश के सभी स्कूल, छात्रों और शिक्षकों को पहनने होंगे मास्क। उत्तराखंड में 10 फरवरी से सभी एग्जिट पोल पर रोक, 14 फरवरी को सार्वजनिक अवकाश घोषित। आप नेता अरविंद केजरीवाल 6 और 7 फरवरी को आएंगे उत्तराखंड, हरिद्वार में करेंगे चुनाव प्रचार। आज हरिद्वार आएंगे राहुल गांधी, गंगा आरती में लेंगे भाग, किसानों से करेंगे वर्चुअल संवाद। फिल्म की शूटिंग के लिए मसूरी पहुंचे अक्षय कुमार ने बर्फबारी में जमकर की मस्ती, अभिनेत्री रकुल प्रीत ने भी उठाया लुत्फ। सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ मंच पर गदगद दिखे राधा मोहन, ट्वीट कर दिया कयासबाजियों का जवाब। आगरा में बोले अखिलेश यादव, आगरा को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाएंगे, हैंडीक्राफ्ट इंस्टीट्यूट बनाने पर विचार। U.P में विधान परिषद की 30 सीटों के लिए अधिसूचना हुई जारी, पहले चरण के लिए 3 मार्च को होगा मतदान। आगरा में समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश बोले, एक रंगी सरकार खत्म करना चाहती है संविधान। जन चौपाल में पीएम मोदी बोले, हिस्ट्री शीटर्स को बाहर रखकर नई हिस्ट्री बनाने के लिए है चुनाव। सुल्तानपुर में असलहे के बल पर पेट्रोल पंप संचालक को 2,20,000 की लूट, घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद। आगरा में मायावती की सभा में हुई अनुमति से ज्यादा भीड़, जिला अध्यक्ष के खिलाफ दर्ज हुआ मुकदमा। मेरठ में मीट व्यापारी ने गोली मारकर की खुदकुशी, सुसाइड नोट में खून से लिखा प्यार। अखिलेश जयंत की संयुक्त प्रेस वार्ता, भाजपा पर हमला, बोले सरकार के दावे वादे खोखले, इस बार बहुरंगी गठबंधन एक रंगी को हराएगा। और सीटों को लेकर अभी से असहज हो रहे सपा के सहयोगी दल, समीकरण के हिसाब से चाह रहे सीटें। सुर्खियों में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए दैनिक भास्कर उत्तराखंड उत्तर प्रदेश।